Hello friends, myself drsushilasaini, gynecologist and obstetrician. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कॉन्ट्रासेप्शन, यानी कि जब भी आप गर्भ निरोधक गोलियां खाते हैं तो उनके लेने में क्या कॉमनली आप मिस्टेक करते हैं। कई बार बहुत सारे सवाल आपके मन में होते हैं कि यदि मैं एक दिन भूल गई तो क्या होगा, दो दिन भूल गई तो क्या होगा, इनको कब लेना चाहिए, सुबह लेना चाहिए या शाम को लेना चाहिए, और भी कई सारे सवाल हैं आपके मन में। तो आज जितने भी सवाल आपने हमसे पूछे हैं उन सभी सवालों के इसमें हम जवाब देने जा रहे हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि कॉन्ट्रासेप्शंस के बारे में जो कॉमन मिथ्स हैं, यानी कि जो सबसे ज़्यादा मिथ्स जुड़े हुए हैं वो गोलियों से लेकर जुड़े हैं कि यानी कि ये जो हार्मोन की गोलियां हम लोग लेते हैं कॉन्ट्रासेप्शन के लिए, तो उनके बहुत सारे side effect होते हैं। बट हम बार बार हर वीडियो में एक ही बात बताते हैं कि इन गोलियों के लेने के side effect ज़्यादा नहीं, फ़ायदे ज़्यादा हैं। और इनका एक पूरा सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है जो कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको उनके फ़ायदे सुनने को मिलेंगे। अब इससे जो सबसे कॉमन बात हमसे पूछी जाती है कि इसको कब लेना चाहिए, तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि इसको दिन भर एक फ़िक्स टाइम पर लेना चाहिए। क्योंकि हार्मोन की गोलियां हैं तो उनको एक फ़िक्स टाइम पर लेने से बॉडी के अंदर हार्मोन का लेवल एक आ, लेवल पे बना रहता है। यानी कि यदि आपने एक दिन रात को लिया, एक दिन सुबह लिया, तो एक दिन तो आपने बारह घंटे के अंतर पर ले लिया, एक दिन आपने छत्तीस घंटे के अंतर पर लिया। इस तरीके से आपको अगर अलग अलग टाइम पर नहीं लेना चाहिए, इसको एक फ़िक्स टाइम पर लेना चाहिए। और जब भी आप इसको गोलियों को लेने की शुरुआत करते हैं तो इनको रात के समय सोते समय लेना चाहिए और हो सके तो आप इसे दूध के साथ ले सकते हैं या फिर आप इसे खाना खाने के बाद पानी के साथ ले सकते हैं। इसको रात को लेने का फ़ायदा यह है कि एक तो भूलने के चांसेस कम हो जाते हैं, दूसरा इसके कई लेडीज़ को शुरुआती अवस्था में जब आप इसको लेना शुरू करते हैं तो नोजिया या वॉमिटिंग फील होता है, तो रात के बारह घंटे उसमें निकल जाते हैं, जिससे कि आपको समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। दूसरा, फिक्स टाइम पर लेने से बॉडी में हार्मोन का जो लेवल है ब्लड के अंदर वो एक फिक्स बना रहता है, जिसकी वजह से फेलियर के चांसेस कम हो जाते हैं। अगला जो सवाल कॉमनली हमसे पूछा जाता है कि मैडम यदि हम भूल गए इस गोली को लेना तो क्या होगा। यदि आपने जैसे आज की गोली ली और कल की गोली लेना भूल गए और आपको दूसरे दिन सुबह याद आ गया, तो जैसे ही आपको याद आ जाता है आप तुरंत उस गोली को ले लीजिए। लेकिन यदि आपको उस गोली को लिए हुए चौबीस घंटे से ज़्यादा समय हो गया है तो आपने जो भूली हुई गोली है वो तो आपको लेनी ही है, और जो आपके टाइम पर जो दूसरी गोली का टाइम हो गया वो भी आपको लेनी होती है, यानी आपको दो गोलियाँ एक साथ लेनी होती हैं ताकि क्या वो पीछे का जो बैकलॉग है उसको पूरा कर सके और बॉडी में हार्मोन का लेवल बराबर बना रहे। लेकिन यदि इस गोली को लिए हुए आपको अड़तालीस घंटे निकल गए हैं तो आप अपना रूटीन गोली टाइम पर लीजिए, लेकिन अगले तीन से चार दिनों के लिए आप एक एडिशनल प्रोटेक्शन यूज़ कीजिए, यानी कि आप कॉन्डोम यूज़ कर सकती हैं यदि आप अगले तीन दिन रिलेशन में रहती हैं तो। क्योंकि जब आप गोली भूल जाते हैं अड़तालीस घंटे से ज़्यादा के लिए तो आपके बॉडी में हार्मोन का लेवल डाउन चला जाता है और प्रेगनेंसी होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ऐसी स्थिति में आपको एडिशनल प्रोटेक्शन यूज़ करनी होती है। अगला सवाल पूछा जाता है कि 21 दिन वाली गोलियां आती है, 20 दिन की आती है, 24 दिन की आती है, तो कौन सी वाली गोली लेनी चाहिए? सारी गोलियां सेफ़ होती हैं, लेकिन ये आपकी उम्र के हिसाब से गोलियां हम लोग आपको प्रिस्क्राइब करते हैं। यानी कि यदि आप यंग हैं, टीनेजर हैं, या फिर आप बहुत रिसेंटली मैरिड हैं तो लो डोज पिल्स भी दी जाती हैं। और यदि आप थोड़ा सा उम्र थोड़ी ज़्यादा है तो जो मीडियम डोज वाली गोलियां होती हैं, जो 21 दिन की गोलियां होती हैं, वो देती हैं। जो लो डोज वाली पिल्स होती है वो 24 दिन तक लेनी होती हैं, जो मीडियम डोज वाली होती है वो 21 दिन तक लेनी होती हैं। और कभी-कभी ब्लीडिंग हैवी होती है तो 20 दिन वाली गोलियां भी दी जाती हैं। तो इस तरीके से आपकी प्रॉब्लम सुनकर आपके लिए जो बेस्ट गोलियां हैं वो आपको आपकी डॉक्टर प्रिस्क्राइब करती हैं। तो जो डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करती है वही गोलियां आपको लेनी चाहिए ताकि आपको उसके बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो, नुकसान कम से कम हो। इस तरीके से गोलियों के साथ जनरली यही क्वेश्चंस होते हैं। और उसके साथ में ये भी पूछा जाता है कि गोलियां जब हम खा रहे हैं तो खाने पीने का भी कोई परहेज़ किया जाता है क्या? तो ऐसा कोई परहेज़ नहीं बताया जाता। आप अपना रूटीन खाना खा सकती हैं, उसमें किसी प्रकार का कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसके साथ ही कॉपर टी से रिलेटेड भी कई सारे सवाल हमसे पूछे जाते हैं कि जब कॉपर टी लगाई जाती है तो उसके कोई side effect होते हैं क्या? तो इसके side effect जनरली कोई नहीं होते हैं, लेकिन किसी किसी को हैवी ब्लीडिंग हो सकती है, तो हैवी ब्लीडिंग को रोकने के लिए गोलियां दी जा सकती हैं जिससे कि ब्लीडिंग कम हो। और यदि कॉपर टी से ब्लीडिंग ज़्यादा होती है तो हार्मोनल आईयूसीडी, हार्मोन वाली जो कॉपर टी आती है वो आप यूज़ कर सकती हैं जिससे कि ब्लीडिंग की समस्या का समाधान हो जाता है। और यदि इसके साथ आपको पेडू में दर्द बना रहता है, इन्फेक्शन रहता है, तो आपको एंटीबायोटिक की दवाई दी जाती है जिससे कि इसको ठीक किया जा सकता है। लेकिन फिर भी यदि आपको बार बार यही प्रॉब्लम आती है तो फिर इसको निकालने की सलाह दी जाती है और उसके बाद में आपको ऑल्टरनेट कॉन्ट्रासेप्शन यूज़ करने की सलाह दी जाती है। और किसी भी गोली या कॉन्ट्रासेप्शन के बाद में प्रेगनेंसी होने के रिस्क हमेशा बना रहता है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेफ़ है। यदि आपको लगता है कि आपका पीरियड मिस हो गया है तो आपको डेफिनेटली प्रेगनेंसी के लिए चेक करना चाहिए और उसके बाद में डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। यदि आपने नसबंदी भी कराई है तो किसी किसी को नसबंदी के बाद पेडू में दर्द रहता है और कई बार अगर नसबंदी सही ना हो तो भी प्रेगनेंसी हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में, और कई बार ट्यूब के अंदर भी प्रेगनेंसी हो जाती है जिसको कि एक्टॉपिक प्रेगनेंसी कहा जाता है। तो इसलिए कोई भी चीज़ फुल प्रूफ नहीं होती है, आपको अवेयर हमेशा रहना चाहिए। यदि आपने पीरियड मिस किया है तो प्रेगनेंसी चेक करनी चाहिए और उसके बाद डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। कॉन्ट्रासेप्शन से रिलेटेड यदि आपको और कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती है, हम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।